हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं? स्वागत है आपका हमारे YouTube channel wide knowledge में। जैसा कि स्क्रीन पर आपको एक right angled triangle नजर आ रहा होगा जिसका बेस है 20 और हाइट है h, और इसमें एक सर्किल नजर आ रहा होगा जिसकी radius है 4। तो आपको क्या करना है, इस right angled triangle का हाइट फाइंड आउट करना है। दोस्तों ये क्वेश्चन सोल्व करना आपको आता है तो वीडियो को अभी पॉज करिए और हमें कमेंट बॉक्स में आपका आंसर जो भी आ रहा है रिप्लाई करिए। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को आपने subscribe नहीं किया है तो subscribe कर दें और bell icon को प्रेस कर दें। तो आइए हम इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। तो दोस्तों right angled triangle को हम नाम दे देते हैं क्रमशः ए बी सी, और जहां पर ये सर्किल right angled triangle को टच करता है उसको नाम दे देते हैं पी क्यू आर पॉइंट। अब क्या करते हैं, सर्किल के सेंटर पॉइंट से ए सी लाइन पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं पी पॉइंट तक। तो यहाँ पर पी पॉइंट पर क्या होगा दोस्तों, ये परपेंडिकुलर होगा और ओ पी की लाइन जो होगी वो 4 यानी कि radius के बराबर होगा, ठीक है। इसी प्रकार ओ पॉइंट से क्यू पॉइंट तक ए बी लाइन पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं, यानी कि ये भी परपेंडिकुलर होगा, ठीक है। और इसकी लेंथ कितनी होगी, 4 के बराबर, यानी कि सर्किल के radius के बराबर। तो ओ एंगल कितना होगा, ये भी 90 डिग्री होगा। तो यहाँ पर हमारे पास क्या बन गया है कि स्क्वायर बन गया। तो ओ क्यू बराबर 4 है तो पी ए की वैल्यू कितनी होगी, ये भी 4 होगी। इसी प्रकार ओ पी की वैल्यू 4 है यानी कि radius 4 है, तो यहाँ पर क्यू ए की वैल्यू कितनी होगी, 4 होगी, ठीक है। तो ए क्यू की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, 4, ठीक है। तो यहाँ पर क्यू बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी दोस्तों, क्यू बी की वैल्यू आ जाएगी 20 minus four is equal to sixteen, ठीक है। तो दोस्तों पी ओ क्यू ए में स्क्वायर की सभी डायमेंशंस हमारे पास आ चुकी है जो कि है 4 के बराबर, और क्यू बी की वैल्यू हमारे पास आ चुकी है 16। अब हम फाइंड आउट करेंगे बी आर की वैल्यू, यानी कि बी आर की वैल्यू क्या होगी। दोस्तों एक प्रॉपर्टी होती है, यदि किसी सर्किल पर किसी पॉइंट से टेंजेंट अगर ड्रॉ की जाए तो वो tangents आपस में बराबर होती है, यानी कि ये टेंजेंट ये वाली टेंजेंट के बराबर होगी। तो यहाँ पर इसको बी पॉइंट मान लेते हैं और इसको आर पॉइंट मान लेते हैं, इसको क्यू पॉइंट मान लेते हैं। तो B Q is equal to होगा बी आर के, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास बी क्यू की वैल्यू कितनी है दोस्तों, 16 है। तो बी आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वो भी 16 आ जाएगी। तो बी आर की वैल्यू हमारे पास 16 आ चुकी है, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देते हैं हम बी आर की वैल्यू 16। अब दोस्तों इसी प्रकार सी पॉइंट से पी पॉइंट तक एक टेंजेंट ड्रॉ की गई इस ट्रायंगल पर, और सी पॉइंट से आर पॉइंट पर एक टेंजेंट ड्रॉ की गई है।
तो अगर सी पी को हम x मान लेते हैं तो ये वाली टेंजेंट जो सी आर होगी वो भी x के बराबर होगी, क्योंकि किसी भी पॉइंट C से किसी सर्किल पर दो tangents ड्रॉ की जाती है तो वो आपस में बराबर होती है। तो इस प्रकार हम लिख देते हैं इनको x x दोनों की बराबर लेंथ होगी। तो दोस्तों right angle triangle A B C में सभी डायमेंशंस को हम लिख लेते हैं। तो यहाँ पर ए बी साइड में ए क्यू की वैल्यू हमारे पास आ चुकी है फोर, क्यू बी इसकी वैल्यू हमारे पास है सिक्सटीन। इसी प्रकार बी सी साइड में बी आर की वैल्यू हमारे पास है सिक्सटीन और आर सी की वैल्यू हमारे पास है, हमने माना है एक्स, ठीक है। इसी प्रकार तीसरी साइड है ए सी, ए सी में सी पी की वैल्यू हमारे पास है, माना है एक्स, और पी ए की वैल्यू हमारे पास आई थी फोर। तो अब यहाँ से हम फाइंड आउट कर सकते हैं दोस्तों ए बी सी की वैल्यू। तो A Q plus Q B हमारे पास क्या आएगा, ए बी साइड आएगी। ए बी साइड किससे आएगी, फोर प्लस सिक्सटीन करेंगे तो हमारे पास आ जाएगी ट्वेंटी वैल्यू, ठीक। इसी प्रकार दूसरी साइड हम R C plus B R को ऐड करेंगे तो हमारे पास कौन सी साइड आएगी, बी सी, जिसको क्या आएगा सिक्सटीन प्लस एक्स। इसी प्रकार तीसरी साइड राइट एंगल ट्राइंगल की ए सी है तो C P plus P A क्या होगा, ए सी के बराबर होगा। तो ए सी क्या लिख सकते हैं हम, फोर प्लस एक्स। तो हमारे पास ए बी की वैल्यू आ गई ट्वेंटी, बी सी की वैल्यू हमारे पास आ गई सिक्सटीन प्लस एक्स और ए सी की हमारे पास वैल्यू आ गई फोर प्लस एक्स। तो यहाँ पर हमारे पास राइट एंगल ट्राइंगल की तीनों साइड्स आ गई। अब इसमें क्या करेंगे, हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर सकते हैं। Right angle triangle A B C में हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करते हैं। इसके अकॉर्डिंग हम एक ट्राइंगल लेते हैं जो कि राइट एंगल ट्राइंगल है ए बी और सी। तो पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग किसी भी राइट एंगल ट्राइंगल में दो छोटी साइड्स के स्क्वायर का सम उसकी तीसरी साइड के स्क्वायर के बराबर होता है। तो यहाँ पर लिख देते हैं ए बी सी में पाइथागोरस थ्योरम के according A C square plus A B square is equal to B C square, यानी कि सबसे बड़ी साइड के स्क्वायर के बराबर। तो यहाँ पर हम ए सी की वैल्यू क्या लिख सकते हैं, four plus x, A B की वैल्यू है ट्वेंटी और बी सी की सिक्सटीन प्लस एक्स। तो इन वैल्यूज़ को हम इस इक्वेशन में पुट करते हैं तो हमारे पास ए सी की वैल्यू है फोर प्लस एक्स, इसका square plus A B square यानी कि ट्वेंटी स्क्वायर, बी सी कितना है हमारे पास सिक्सटीन प्लस एक्स इसका स्क्वायर। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला आपको पता होगा दोस्तों, पता होना चाहिए। इसको ऐसे एक्सपेंड करते हैं, A square plus B square plus two into A B, ठीक है। तो यहाँ पर इसको अप्लाई करते हैं तो फोर प्लस एक्स का होल स्क्वायर क्या लिखते हैं, sixteen plus x square plus एट एक्स प्लस ट्वेंटी का स्क्वायर कितना है? Four hundred is equal to sixteen square two fifty six plus thirty two x plus x square, ठीक है। तो यहाँ पर एल एच एस में x square, R H S में एक्स स्क्वायर से कैंसिल आउट कर देंगे। तो एक्स वाली जो टर्म्स है उनको आर एच एस में लेके जाएँगे और जो विदाउट एक्स है कांस्टेंट वाली उनको एल एच एस में लेके आएँगे। तो sixteen plus four hundred minus two fifty six is equal to thirty two x minus eight x. तो यहाँ पर हमारे पास आ जाता है six four hundred and sixteen minus two fifty six is equal to हमारे पास आ जाता है ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो यहाँ पर इसको माइनस करेंगे तो हमारे पास आता है वन सिक्स ज़ीरो, ठीक है, is equal to twenty four x. तो यहाँ पर x की वैल्यू क्या आएगी, one six zero divided by twenty four, तो इसकी वैल्यू आएगी लगभग सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन। तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ गए, x की वैल्यू आ गई हमारे पास सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन के इज इक्वल टू। तो यहाँ यहाँ पर सी पी की वैल्यू जिसको हमने माना था x, उसकी वैल्यू आ गई सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन। तो हमें क्या फाइंड आउट करना था इस क्वेश्चन में, right angle triangle A B C की हाइट, यानी कि h हमें फाइंड आउट करना था। तो यहाँ पर लिख सकते हैं ए सी जो कि हाइट है उसको लिख सकते हैं A P plus P C. तो ए पी की वैल्यू हमारे पास कितनी थी फोर, और पी सी की वैल्यू हमारे पास कितनी आई सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन। तो यहाँ पर टोटल करेंगे एट, तो हमारे पास आता है टेन पॉइंट सिक्स सेवन जो कि इस ट्राइंगल की हाइट है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर हमारे पास क्या आ गया टेन पॉइंट सिक्स सेवन। तो दोस्तों अगर वीडियो हेल्पफुल लगा हो, अच्छा लगा हो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और हमारे वीडियो को शेयर करना नहीं भूलें। Thank you, thank you so much for watching.